सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि मेरी तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं कुछ दिनों से वीडियो अपलोड नहीं कर सका। आशा करता हूं अब मैं रेगुलर वीडियो अपलोड करता रहूंगा। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पंद्रह हज़ार रुपये में Best Camera Smartphone, जिसमें ज़बरदस्त डिस्प्ले, बेस्ट कैमरा और एक पावरफुल प्रोसेसर वाला फ़ोन आपको मिल जाएगा।
पहला फ़ोन हमने रखा है Motorola Moto G sixty two five G, जिसकी एक्चुअल प्राइस है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन यह ऑफर में इसकी प्राइस चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ मिल जाता है। अब बात करें इसके डिस्प्ले की तो इसमें six point five five inch full H D plus I P S display punch hole के साथ वन ट्वेंटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम सिक्स हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है। यह फ़ोन एच डी आर टेन को भी सपोर्ट करता है और डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव मिल जाता है। इस फोन के बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और डेप्थ कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। वीडियो रिकॉर्डिंग के शौकीन इस कैमरे से 4K और फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा देखने को मिलता है। इस कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इसमें क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 695 फाइव जी का चिपसेट लगा हुआ है। इसमें फाइव जी के 12 बैंड दिए गए हैं। इस फोन में I P fifty three की रेटिंग भी दिया गया है, यानी हल्का फुल्का पानी गिर जाए तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इस फोन में एक साथ दो सिम या एक सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें four G plus carrier aggregation का भी सपोर्ट दिया गया है, जिससे जहां पे नेटवर्क इशू होता है वहां पे यह कैरियर एग्रीगेशन बहुत हेल्प करता है। और इसमें स्टीरियो स्पीकर भी मिल जाता है। इस फोन में पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए बॉक्स के अंदर ट्वेंटी वाट का चार्जर मिल जाता है। अब इस फोन के खूबियों की बात करें तो इसका डिस्प्ले काफ़ी अच्छा और ब्राइटनेस है, जो डे लाइट में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। कैमरा बेस्ट क्वालिटी का है, इसमें जो इमेजेस निकल के आते हैं बहुत शार्प और क्लियर होते हैं। इसका प्रोसेसर बेस्ट क्वालिटी का है, जिसमें किसी भी तरह का गेम खेल सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। और सबसे अच्छी बात यह है कि यह फ़ोन I P fifty three rating है, इसमें कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है। अब इस फ़ोन की कमियों की बात करें तो इसमें ट्वेंटी वाट का चार्जर दिया गया है, जिससे बैटरी को चार्ज करने में काफ़ी समय लग जाता है। यदि वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और बेल आइकन को ऑन कर देना। ऐसे ही नॉलेज से भरपूर वीडियो आप सबके लिए हम लाते रहते हैं। फ़ोन है Realme Narzo 50 Pro 5G, जिसकी एक्चुअल प्राइस है सत्रह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, लेकिन यह ऑफर में चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। इस फोन में six point four inch full H D plus super AMOLED display punch hole के साथ दिया गया है। इसमें नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और maximum three sixty hertz touch sampling rate भी मिल जाता है। इसमें मैक्सिमम वन हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है और वाइट वाइन एल वन का भी सपोर्ट मिल जाता है। डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास फाइव दिया गया है। इसके बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। वीडियो रिकॉर्डिंग के शौकीन इस कैमरे से 4K और फुल एच डी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं।
वहीं फ्रंट कैमरा 16 मेगापिक्सल का दिया गया है। इस कैमरे से भी फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब बात करें इसके प्रोसेसर की तो इसमें मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 का 5G chipset लगा हुआ है। इसमें 5G के पांच बैंड दिए गए हैं और इस फोन में सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें फ़ोन को ठंडा करने के लिए वेपर कूलिंग चेम्बर भी दिया गया है, जिससे फ़ोन गर्म नहीं होता है। इसमें dual stereo speaker Dolby Atmos के साथ आता है और इसमें केवल दो सिम लगा सकते हैं, मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। और सबसे अच्छी बात यह है, इसमें इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है और कैरियर एग्रीगेशन का भी सपोर्ट मिल जाता है। इस फोन में फाइव जी बी तक वर्चुअल रैम बढ़ा सकते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी लगा हुआ है और इसी को चार्ज करने के लिए बॉक्स के अंदर 33 वाट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है, जो बैटरी को चार्ज करने में लगभग एक घंटा पच्चीस मिनट का समय लग जाता है। अब बात करें इस फोन के खूबियों की तो इस फोन में सुपर एमोलेड डिस्प्ले दिया गया है और इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, जो बहुत अच्छी बात है। इस फोन को ठंडा करने के लिए वेपर कूलिंग सिस्टम भी मिल जाता है और इसका प्रोसेसर गेमिंग के लिए बेस्ट है। फोन का बैटरी बैकअप अच्छा है और कैमरा अच्छा मिल जाता है। अब बात करें इस फ़ोन की कमियों की तो इस फ़ोन में मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन नहीं मिलता है। इस फ़ोन में हल्के फुल्के ब्रॉडबैंड देखने को मिल जाते हैं। अगला फ़ोन है ओप्पो के टेन, जिसकी प्राइस है तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। यह phone eight point four M M thickness के साथ आता है और इसका वेट एक सौ नवासी ग्राम का है। यह six point five inch full H D plus I P S display punch hole के साथ आता है। इसमें नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम फोर एट्टी निट्स की पीक ब्राइटनेस दिया गया है। अब इसके कैमरे की बात करते हैं तो इसके बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिल जाता है। 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। वीडियो रिकॉर्डिंग के शौकीन फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा पंच होल के साथ आपको मिल जाता है। इस फोन में क्वालकॉम स्नैपड्रैगन 680 का चिपसेट लगा हुआ है। यह एक फोर जी चिपसेट है। इसके साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इस फोन में एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी लगा हुआ है और बॉक्स के अंदर 33 वाट का फास्ट चार्जर आपको मिल जाता है। अब इस फ़ोन की खूबियों की बात करते हैं तो इसका डिस्प्ले काफ़ी अच्छा मिल जाता है और डिस्प्ले में ब्राइटनेस काफ़ी अधिक है, जिससे आपको आउटडोर और इंडोर में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा और प्रोसेसर भी ठीक मिल जाता है। इसमें आप अच्छा खासा गेमिंग कर सकते हैं। इसका कैमरा बेस्ट है। इस कैमरे से जो इमेजेस निकल के आते हैं बहुत क्लियर और शार्प होते हैं। इसका बैटरी बैकअप भी अच्छा मिल जाता है और सबसे अच्छी बात यह है कि इसमें रिवर्स चार्जर का भी सपोर्ट मिल जाता है। अब इस फोन के कमियों की बात करते हैं तो इसके डिस्प्ले के जो बेजल हैं कुछ ज़्यादा दिखाई देते हैं। अगला फ़ोन है Realme nine five G, जिसकी प्राइस है पंद्रह हज़ार चार सौ निन्यानवे रुपये, सिक्स जी बी रैम और one twenty eight G B internal storage के साथ। यह phone eight point five M M thickness के साथ आता है और इसका वेट एक सौ अट्ठासी ग्राम का है। इस फोन में six point five inch full H D plus I P S display दिया गया है। इसमें नाइन्टी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट और मैक्सिमम सिक्स हंड्रेड निट्स की पीक ब्राइटनेस के साथ आता है।
डिस्प्ले प्रोटेक्शन के लिए कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास का प्रोटेक्शन मिल जाता है। इसके बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है। 48 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा जो सैमसंग के सेंसर के साथ आता है। 2 मेगापिक्सल का डेप्थ कैमरा और 2 मेगापिक्सल का माइक्रो कैमरा दिया गया है। वहीं सेल्फी के लिए 16 मेगापिक्सल कैमरा मिल जाता है। फ्रंट और बैक कैमरे से फुल एचडी में वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं। इस फोन में मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 5G का चिपसेट लगा हुआ है। इसमें 5G के पांच बैंड दिए गए हैं। इसमें सिंगल मोनो स्पीकर आपको मिलता है और साइड में फिंगरप्रिंट सेंसर दिया गया है। इस फोन में एक साथ दो सिम और एक मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। इसमें फाइव जी बी तक वर्चुअल रैम बढ़ा सकते हैं। इसमें पाँच हज़ार एम एच की बैटरी दिया गया है और इसी को चार्ज करने के लिए 18 वाट का चार्जर आपको मिल जाता है। अब इस फोन की खूबियों की बात करें तो इस फोन का परफॉर्मेंस बहुत अच्छा है। यह एक फाइव जी फोन है और यूनिक डिजाइन के साथ आता है। इसका सॉफ्टवेयर बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज किया गया है। इसमें गेमिंग बहुत अच्छे से कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। इसका कैमरा बहुत अच्छा दिया गया है। इस फोन में चार चीजें बहुत अच्छे से दे रखी है। पहला प्रोसेसर, दूसरा कैमरा और तीसरा डिजाइन और बिल्ड क्वालिटी और चौथा फाइव जी के पांच बैंड। अब इस फोन के कमियों की बात करते हैं तो इसमें केवल 18 वाट का चार्जर आपको मिलता है, जिससे बैटरी को चार्ज करने में काफी समय लग जाता है।